दोस्तों, जब भी किसी फिल्म के बंद होने की खबर आती है तो यह निश्चित रूप से दुख भरी खबर होती है। पहले खबर आई थी कि करण जौहर की मैग्नम ओपस को बंद कर दिया गया। हालांकि फिल्म प्रोड्यूसर ने अभी तक इसकी ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं की है। दोस्तों, खबर आ रही कि vicky kaushal और सारा अली खान की the immortal ashwatthama को बंद किया जा रहा है। बजट के कारण फिल्म को ठंडे बक्से में रख दिया गया है। टीम ने प्री प्रोडक्शन का काम शुरू कर दिया था। Producer Ronnie Screw and team को 30 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। एक मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो ashwatthama को लेकर 2 साल से तैयारियां चल रही थी। टीम ने पूरे प्री विजुअलाइजेशन पर काम किया। वीएफएक्स टीम के साथ कई बार मीटिंग भी की गई। सारा अली खान और vicky kaushal को पिछले साल के दौरान उनकी एक्शन से भरपूर किरदारों के लिए ट्रेनिंग करने के लिए एक इंटरनेशनल एक्शन यूनिट को बुलाया गया। निर्माता यानी कि प्रोड्यूसर रॉनी स्क्रूवाला ने लगभग लगभग 30 करोड़ रुपए खर्च कर दिए हैं, जिसके बावजूद भी फिल्म को ना बनाने का टीम ने फैसला लिया है। वेल दोस्तों, ये बहुत बड़ी बैड न्यूज़ है सारा अली खान और vicky kaushal के फैंस के लिए, क्योंकि फैंस बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे इस फिल्म के लिए। सभी विकी को ashwatthama के रोल में देखने के लिए काफ़ी बेचैन थे। देखा जाए दोस्तों तो महाभारत का ashwatthama एक वो कैरेक्टर था जिसे कोई नहीं मार सकता था, अमर था, उसे खुद एक इच्छा मृत्यु प्राप्त थी। अब the immortal ashwatthama की कहानी क्या थी, फिल्म आज के समय में बनाई गई थी या फिर फिर से हमें महाभारत का कोई वैसा ही एक सीन देखने को मिलता। अब ऐसा लग रहा है कि ये सब कुछ सिर्फ मन में एक सवाल ही रह जाएगा। वेल, आपको इस बारे में क्या कहना है, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राय शेयर करें। Thank you so much. देखते रहें bollygrad studios.